नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Rajasthan fayde Ka Sauda के ऊपर। आज का जो ये वीडियो है आप लोगों के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि आज का वीडियो होगा एक तरीके से देखा जाए तो कोंबो पैक। आज का वीडियो कोंबो पैक में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आज के वीडियो में मैं जानकारी लाया हूँ एक ट्रैक्टर से संबंधित, ट्रॉली से संबंधित, सीडल और हल से संबंधित, साथ ही जो एरा खेतों में मिट्टी की उथल पुथल करने के काम आता है उससे संबंधित। तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए रहने वाला है कोंबो पैक। वीडियो में आगे चलने से पहले आपसे कहना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले और ऐसी जानकारी पाते रहिए। और कृषि यंत्र आप खरीदना चाहते हैं तो हमारे माध्यम से खरीद सकते हैं और बेचना चाहते हैं तब भी आप हमारे माध्यम से बेच सकते हैं। आप मैं कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपको खरीदना है या बेचना है। बेचना है तो आप मुझसे संपर्क करिए, खरीदना है तो भी आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। फ्री सेवा है मेरी, एक रुपये का चार्ज नहीं लगता है और ना मैं लेता हूँ। अब बात कर लेते हैं आज के इस ट्रैक्टर के बारे में। तो आप लोगों को जो ये ट्रैक्टर नज़र आ रहा है आपकी स्क्रीन के, उस ट्रैक्टर मॉडल है 2004। मैं आपको आगे भी इसकी और जानकारी दे दूंगा, वीडियो भी दिखाऊंगा आपको सभी जो मैं लेके आया हूं आज उन सभी साधनों की। ये ट्रैक्टर 2004 मॉडल है और ये बहुत बढ़िया कंडीशन में, जैसा हमें किसान भाई ने बताया है। किसान भाई ने इस ट्रैक्टर का काम 2018 में करवाया था और ये ज़्यादा चलता नहीं है, मात्र किसान भाई के 20 बीघा ज़मीन है उसके अंदर ये हल निकालता है और घर पे इसको खड़ा कर दिया जाता है। अब आप हम आप ट्रैक्टर की कंडीशन के बारे में बात कर लेते हैं, फिर आगे इसके डॉक्यूमेंट्स होगी और उनकी बात आगे करते रहेंगे जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ेगा। अब आप इसका रंग देख सकते हैं, कलर वगैरह देख सकते हैं, साथ का कलर है। किसान भाई ने इस पर अभी तक कलर नहीं करवाया है, काम जरूर कराया है इसका अंजन का जो 2018 में उन्होंने करवाया था। आप देख सकते हैं इसकी लाइटें भी नई लगवाई गई है किसान भाई द्वारा और ये ट्रैक्टर काफ़ी अच्छी कंडीशन में है। किसान भाई ने हमें इसे स्टार्ट करके भी दिखाया था, वो वीडियो मैं आप लोगों के लिए आगे लेके आया हूँ। अब इस ट्रैक्टर को हम पीछे से देख लेते हैं, आगे से तो आप लोगों को ये नज़र आ ही रहा है किस तरीके का कंडीशन में है ये ट्रैक्टर। अब मैं आपको इसे पीछे से दिखा देता हूँ, फिर इसकी ट्रॉली की बात करेंगे। अब आप देखिए, हाँ तो किसान भाइयों, अब आप इसे पीछे से देख सकते हैं। पीछे से इसके टायर भी आप लोगों को साफ नज़र आ रहे होंगे। पीछे वाले टायर ज़्यादा नहीं है लेकिन काम चलाओ टायर है। आप इधर के टायर भी ये देख सकते हैं। इसका हुक है जो तीन खड़ा हुक है, इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसकी जो लेंकें हैं वो भी अच्छी है, मजबूत है, कहीं टूट फाट मुझे नज़र आ नहीं रही है। और जो ये अमरघाट है इस पर कहीं पे भी गलाव नहीं नज़र आ रहा है। साथ की कंडीशन में 2004 मॉडल है, तो आप देख सकते हैं चार मॉडल की ऐसी कंडीशन अधिकतर ट्रैक्टरों में नहीं मिलती है। लाइटों की किसान भाई ने अच्छी सेफ्टी करा रखी है। आप यहाँ देख सकते हैं अमरघाट को ऊपर से आप देख सकते हैं, कहीं पे भी कहीं मतलब गलाव नहीं है इसके अंदर। अगर गलाव होता है तो वो नुकसान करता है, लेकिन ये ट्रैक्टर काफ़ी अच्छी कंडीशन में है। हमने अब इसे पीछे से देख लिया, आगे से देख लिया। अब हम इसे साइड से इसके टायरों को देख लेते हैं, साइड में से भी इसको एक बार देख लेते हैं।
अब आप यहाँ पे देख रहे हैं आगे वाला टायर, जो छोटा टायर जिसे हम बोलते हैं, तो ये टायर में आप देख सकते हैं आधे से ज़्यादा ये टायर है, नई कंडीशन की टायर है और ये एमआरएफ कंपनी के नए टायर किसान भाई ने छंडवाए थे, तो ये अभी तक ज़्यादा चला नहीं है ट्रैक्टर, क्योंकि किसान भाई के बीस बीघा जमी है तो वो उसी में इसे काम में लेते हैं। अब रही बात इसकी कीमत की, तो कीमत तीन जो चारों है, चारों कृषि यंत्र है, उनका एक साथ किसान भाई ने हमें कॉम्बो पैक बताया है, तो मैं उसकी विवरण आपको आगे दूंगा। टायर ने टायर आप लोगों ने देख लिया, साथ ही अब यहाँ से आप इस ट्रैक्टर का कलर भी आपसे देख सकते हैं, साथ ही रिम को भी आप यहाँ से देख सकते हैं। रिम भी इसकी तो इसके मॉडल के हिसाब से तो अच्छी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका कलर साथ का है और ट्रैक्टर में कहीं ये धोया हुआ है, अभी इसकी धुलाई की है किसान भाई ने। नीचे आपको यहाँ जमी भी आली नज़र आ रही होगी, इसलिए यहाँ पे आपको चिकनाहट नज़र आ रहा है, नहीं तो ट्रैक्टर में कहीं पे सीम वगैरह नहीं है कि किसी तरह की कोई सीम आ रही हो। ठीक है किसान भाई, अब इस ट्रैक्टर को हम दूसरी साइड से और देख लेते हैं। इसके पीछे वाला टायर, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो पीछे वाला टायर है उस टायर को आप यहाँ पे आराम से देख सकते हैं। यहाँ देखिए ये टायर इसका आप देख रहे होंगे, ये शायद टायर अपोलो का है, मेरे को नज़र नहीं आ रहा है साफ साफ आपको आ रहा हो तो आप अपोलो का टायर है। यहाँ पे आप देख रहे हैं बड़े वाले टायर इसके अपोलो के, आगे वाले टायर इसके एमआरएफ के हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं रिम में भी अच्छी है, लेकिन इसको एक बार कलर करवा देंगे आप रिम को तो ये रिम काफ़ी अच्छी हो जाएगी, मजबूत हो जाएगी आगे के लिए। इस ट्रैक्टर में म्यूजिक सिस्टम लगा हुआ है, किसान भाई आपको म्यूजिक सिस्टम दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते, मैंने इसके बारे में उनसे बात नहीं की है। आप देखिए यहाँ पे अमरघाट का कलर भी काफ़ी अच्छा है, सीट भी इन्होंने अच्छी बना रखी है ट्रैक्टर की, मतलब ट्रैक्टर को हर तरीके से किसान भाई ने अच्छी तरह से बना रखा है। अब मैं आपको इस ट्रैक्टर की जो छतरी है उसके बारे में थोड़ा सा दिखा देता हूँ और उसकी जानकारी भी आप लोगों को दे देता हूँ। अब आप देखिए इस ट्रैक्टर की जो छतरी है वो नए कपड़ा इसके किसान भाई ने लगा रखा है और छतरी भी काफ़ी साफ़ सुथरी है, तो फटी हुई नहीं है कहीं से, मतलब इसमें देखा जाए तो कहीं पे भी एक रुपये का खर्चा मेरे को नज़र आ नहीं रहा है। अगर आप लोगों को इस ट्रैक्टर को खरीदना है तो कमेंट बॉक्स में किसान भाई का जो विवरण है, उनका पता, नाम और उनके मोबाइल नंबर डाल दूंगा, अतः आप वहां से जाके उनसे संपर्क कर सकते हैं या आप मेरे से भी संपर्क कर सकते हैं। अब मैं इस ट्रैक्टर का जो वीडियो है वो आप लोगों को बता देता हूँ। तो अब ये जो वीडियो है आप देख सकते हैं, किसान भाई ने इस वीडियो में ट्रैक्टर को स्टार्ट करके नहीं बनाया था, तो मैंने उनसे कहा था आप स्टार्ट करके बनाओ, तो वो दूसरा वीडियो स्टार्ट करने के बनाया गया है। ये इसमें स्टार्ट ट्रैक्टर नहीं है, इसमें खड़े ट्रैक्टर का वीडियो है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। हम आगे से पीछे तक ट्रैक्टर को अच्छी तरह देखेंगे।
अब आप देखिए मतलब ट्रैक्टर को आप अच्छी तरह देखिए, कहीं पे भी कोई खर्चा नहीं है। ये पानी की वजह से आगे थोड़ा गलाव है। टायर आप यहाँ पे देख सकते हैं, टायर भी अच्छे हैं और एमआरएफ के टायर है, आधे से अधिक टायर आगे वाले। ये यहाँ पे आप इसकी जो घड़ियाँ हैं वो चेक कर सकते हैं। कांच किसान भाई ने दूसरा लगाया है, पीछे वाले टायर काम चलाओ है, लेकिन अगर आप इसे ज़्यादा काम लोगे तो इसे डलवाने होंगे। अब आगे की तरफ से आप देखिए, दूसरी साइड हम चल रहे हैं देखने के लिए। अब हम दूसरी साइड से उसको देख लेते हैं। आप देखिए ये पंप की साइड है, पंप की साइड भी ट्रैक्टर में कहीं सील वगैरह मतलब सीम नज़र आ नहीं रही है, सील इसकी कट नहीं रही है, साफ़ सुथरा ट्रैक्टर है। आप एमरघाट भी इसके देख सकते हैं। तो आप ट्रैक्टर को आगे से लेके पीछे तक पूर्ण रूप से देखिए, देखा जाए तो इस ट्रैक्टर में कहीं पे भी एक रुपये की लागत नज़र आ नहीं रही है। अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो किसान भाई से कमेंट बॉक्स में जाके संपर्क कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में उनके नंबर डाल दूंगा, वहां से आप इससे संपर्क कर सकते हैं। अब ये सीडल जो किसान भाई इस ट्रैक्टर के साथ दे रहे हैं तो आप यहाँ पे इसको भी देख सकते हैं। सीडल भी काफ़ी अच्छी है और काफ़ी बड़े इसके जो फाल है वो भी है। सीडल के साथ साथ में हल भी किसान भाई बेच रहे हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। सीडल का वीडियो मैं अलग से भी लेके आया हूँ, वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा। तो आप यहाँ से देख सकते हैं ट्रैक्टर को हमने चारों तरफ से देख लिया। अब मैं दूसरा वीडियो इस ट्रैक्टर का जो लेके आया हूँ उसमें आप देखिए ट्रैक्टर की आवाज़ वगैरह कितनी साफ़ सुथरी है। तो अब हम दूसरा वीडियो देख लेते हैं। अब हम देख लेते हैं किसान भाई ने जो ट्रैक्टर का वीडियो स्टार्ट करके बना के भेजा है हमारे पास, आप उसे देखिए, ट्रैक्टर की आवाज़ देखिए कितनी प्यारी ट्रैक्टर की आवाज़ है। तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि ट्रैक्टर की कीमत किसान भाई ने ज़्यादा निर्धारित नहीं की है, जितने भी ये सामान है। कीमत का विवरण मैं आप लोगों को वीडियो के आखिर में बता दूंगा, तो वीडियो में बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को अंत तक देखिए। अब आप सुनिए, मैं बोलूँगा नहीं, आप देख सकते हैं ट्रैक्टर की आवाज़ भी सुन रहे होंगे। देखिए धुआं नहीं दे रहा है ट्रैक्टर, बढ़िया स्पीड भी है इसकी, ऐसी कमी है नहीं कुछ। 2004 मॉडल ट्रैक्टर है, तो आप सोच सोच सकते हैं 20 बीघा ज़मीन में जोत काटता है ये, बस इससे ज़्यादा नहीं चलता है। अब आप देखिए लाइटें इसकी चालू है और किसान भाई को इसको बेचना है, अर्जेंट बेचना है, तो अगर आप लेना चाहते हैं तो इनसे संपर्क कर सकते हैं। अब देखिए धुआं नहीं दे रहा है किसान भाई ने इसकी स्पीड बता के आपको बता रहे हैं। टायर भी देख लीजिए, एमआरएफ के हैं, इधर वाला भी देख लीजिए। तो ओवरऑल कहा जाए तो ट्रैक्टर काफ़ी बढ़िया कंडीशन में, और आप इसे चूके ना खरीदने से अगर आपको चाहिए एक ट्रैक्टर ट्रॉली सीडल और एरा। अब मैं आपको इसकी ट्रॉली के बारे में बता देता हूँ।
देखिए किसान भाइयों, ये है जो ट्रॉली है, किसान भाई इस ट्रैक्टर के साथ देने वाले हैं, वो ट्रॉली इस तरीके की ट्रॉली है। इसका वीडियो मैं आप लोगों को दिखा दूंगा। किसान भाई ने इस ट्रॉली के हाल ही में जो रंग रौनक करवाया है, कलर आपके सामने हुआ हुआ नजर आ रहा होगा साफ, टायर भी इसमें काफ़ी अच्छे हैं। तो वीडियो में आप इसे देख सकते हैं अच्छी तरह। तो अब हम चलते हैं वीडियो पे। देखिए किसान भाई, ये ट्रॉली का वीडियो है जो सामने से किसान भाई ने बना के हमारे पास भेजा है। तो मैं अब इसको प्ले करने वाला हूँ, आप देख सकते हैं। अब आप देखिए ट्रॉली को आगे से लेके पीछे तक किसान भाई ने अच्छा वीडियो बना के भेजा है। कलर किसान भाई ने अभी इस पे करवाया है। 2016 मॉडल ये ट्रॉली है और ट्रॉली काफ़ी अच्छी कंडीशन में है, कम चली हुई है। किसान भाई मात्र 20 बीघा ज़मीन की में इसे काम में लेते हैं, कहीं दूसरे की मजदूरी ये करते नहीं है, क्योंकि ये स्वयं जॉब करते हैं। ये पटवारी है और इनके घर में समस्या है चलाने वाले की, इस वजह से ये इसे बेच रहे हैं। तो अर्जेंट सेल करने के लिए इन्होंने बोला है। अगर आप इसे लेना चाहते हो तीनों चारों कोंबो पैक को, तो आप हमसे संपर्क कर लीजिए, किसान भाई से संपर्क कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैंने उनका बारे में जानकारी दे रखी है, मोबाइल नंबर, नाम, पता सब कुछ, तो आप वहां से जाके उनकी जानकारी ले सकते हैं। उनका मोबाइल नंबर भी आपको वहां से मिल जाएगा। अब नीचे से आप ट्रॉली को देखिए, ये प्रेशर वाली ट्रॉली है और इसमें कबाड़ी है नहीं, छत काफ़ी अच्छी नीचे से, टायर भी काफ़ी अच्छे हैं। मतलब देखा जाए तो ये सौदा बड़ा फ़ायदे का सौदा है। अगर आप इसे करना चाहते हैं तो कर लीजिए, मौका कहीं आपके हाथ से निकल ना जाए। मात्र कितने रुपए में ये ट्रॉली आपकी होगी सबड़ा कॉम्बो पैक, ये मैं आगे आपको बताऊंगा। इसकी छत आप देख सकते हैं, छत भी काफ़ी अच्छी है और आगे प्रेशर की जो नलकी लगी हुई है वो भी आप लोगों ने देख ली। अब मैं आपको इसके जो दूसरे कृषि यंत्र है उनका वीडियो अब आप लोगों को दिखा देता हूँ। अब आप देखिए इसके जो एरे वाले सिस्टम है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिसे तुआ भी बोलते हैं और एरा भी बोलते हैं, हैरा भी बोलते हैं। आपकी तरफ क्या बोलते हैं आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में हमें। और ये देखिए ये भी एकदम नए हैं, आप यहाँ पे अच्छी तरह देख रहे होंगे, एंगल के अभी कलर भी नहीं उतरा। और ये सीडल है जो किसान भाई आप ट्रैक्टर के साथ देना चाह रहे हैं। तो इन सब कॉम्बो पैकों की कीमत किसान भाई ने क्या रखी है अब मैं आपको वो बताने वाला हूँ। दिल थाम के बैठिए और अच्छी तरह सुनिए। इसकी कीमत किसान भाई ने जो निर्धारित की है वो कीमत तीन लाख पचास हज़ार रुपये उन्होंने निर्धारित की है। अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो तीन लाख पचास हज़ार मात्र आपका हो जाएगा ये चारों आइटम, और आप अपने घर ले जा सकते हैं और एक जो खेती का आपका सपना है उसे साकार कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतनी थी जानकारी। कल और एक नई जानकारी के साथ आप लोगों के बीच में उपस्थित हो जाऊंगा। तब तक मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद, जय भारत। हाँ, वीडियो को समाप्त करने से पहले फिर से कहना चाहता हूं, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें। और जो किसान भाई का विवरण है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, अतः आप वहाँ से जाके इसकी जानकारी ले सकते हैं। तो कल तक मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।